हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? I hope आप सब अच्छे से होंगे। Welcome to the channel JK education circle. हम पढ़ रहे थे heritage and culture of JK UT, जिसमें हमने पहले फोक डांसेस के बारे में पढ़ा, फेस्टिवल्स के बारे में पढ़ा। Folk dances of Kashmir valley तो हमने कवर किया, festivals Jammu region and Kashmir region वो भी पूरा हमने कवर किया है। आज के लेक्चर में हम देखेंगे folk dances in Jammu region. पहले हम थोड़ा रिवाइज कर लेते हैं folk dances in Kashmir valley में हमने क्या पढ़ा था। हमने पहले पढ़ा था रोफ डांस, उसके बाद पढ़ा था बच्चा नगमा, उसके बाद पढ़ा था हाफिज़ नगमा, और एक पढ़ा था दुमहाल डांस, एंड लास्ट में जो पढ़ा था वो हमने पढ़ा था लड़ीशा। तो यहाँ पे हम पढ़ेंगे folk dances of Jammu region. अब जो जम्मू रीजन में डांसेस परफॉर्म किए जाते हैं वो कौन कौन से डांसेस है? उनमें से पहला जो है वो है कुद डांस। कुद डांस जो है वो परफॉर्म किया जाता है in order to honour the लोक देवताज। लोक देवताज के ऑनर के लिए परफॉर्म किया जाता है कुद डांस। इनको मोस्टली परफॉर्म किया जाता है नाइट के टाइम पे। कुद डांस को परफॉर्म किया जाता है मोस्टली ड्यूरिंग द नाइट्स. ये स्पॉन्टेनियस डांस है और इसमें क्या होता है, कोई भी पार्टिसिपेट कर सकता है। Kud dance is a spontaneous dance and anyone can participate. इसमें कोई भी पार्टिसिपेट कर सकता है। और कुद डांस में कितने पार्टिसिपेंट्स होते हैं? ट्वेंटी टू थर्टी पार्टिसिपेंट्स होते हैं किसमें? कुद डांस में। ठीक है, ये था पहला जो है folk dance which is performed in the Jammu region in order to honour the लोक देवताज। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। चलो आगे चलते हैं। दूसरे टाइप का फोक डांस जो है जो परफॉर्म किया जाता है जम्मू में वो है हेरिन। हेरिन ये ट्रेडिशनल थिएटर फॉर्म है जो परफॉर्म किया जाता है लोहड़ी के टाइम पे। ये परफॉर्म किया जाता है लोहड़ी के टाइम पे और इसमें कितने पार्टिसिपेंट्स होते हैं? दस से पंद्रह पार्टिसिपेंट्स होते हैं। और ये परफॉर्म किया जाता है hilly regions of the Jammu. जो भी जम्मू के हिली एरियाज है वहाँ पे परफॉर्म किया जाता है हेरिन। कब किया जाता है? लोहड़ी के टाइम पे, in order to welcome the spring season. Spring season को वेलकम करने के लिए हेरिन डांस परफॉर्म किया जाता है hilly regions of the Jammu. ठीक है, चलो आगे चलते हैं। आगे जो third type of folk dance है वो है फ्यूमाइन एंड जगराना।
फ्यूमाइन एंड जगराना। जो फ्यूमाइन और जगराना है ये परफॉर्म करते हैं लेडीज़। तो लेडीज़ इसको परफॉर्म करते हैं कब? जब दुल्हन ससुराल के घर जाती है, ठीक है, ग्रूम्स डिपार्चर, ग्रूम्स डिपार्चर पे ऐसे सॉन्ग्स को गाया जाता है। और इसमें कितने पार्टिसिपेंट्स होते हैं? पंद्रह से बीस लेडीज़ पार्टिसिपेंट होते हैं। और ये डिपेक्ट करता है इमोशंस ऑफ द वुमेन। और क्या डिपेक्ट करता है? Emotions of the women. तो कब परफॉर्म किया जाता है ये डांस? ये परफॉर्म किया जाता है on the event of groom's departure, on the event of the groom's departure, ठीक है। तो उसके बाद चलते हैं गवात्री, ठीक है, गवात्री। जो गवात्री है वो है सिंगिंग एंड डांसिंग कॉम्बिनेशन। इसमें दोनों सॉन्ग भी गाए जाते हैं और डांस भी किया जाता है। जो सिंगर्स है इसमें गवात्री सिंगर्स, वो क्या कुछ नरेट, कुछ टेक्स्ट नरेट करते हैं, उसके बाद जो गवात्री डांसर्स है उसी टेक्स्ट पे, उसी जो जो नरेट वो टेक्स्ट कर लेते हैं उसी टेक्स्ट पे एक्ट करते हैं और डांस परफॉर्म कर लेते हैं, ठीक है। चलो उसके बाद आगे चलते हैं। आगे क्या है? आगे और एक है, वो है करक। जो करक है a narrative ballad song by the community called Jogis. जो एक ट्राइबल कम्युनिटी है जम्मू में, जोगीज कम्युनिटीज़ को बोला जाता है, वो कौन से टाइप ऑफ डांस परफॉर्म करते हैं? वो करक डांस परफॉर्म कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है, करक डांस कौन सी ट्राइबल कम्युनिटी परफॉर्म करते हैं? जोगीज। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको नोट करना। उसके बाद narrate a popular folk tale in their dance style. इसमें तीन मेंबर्स होते हैं और जो इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट इस डांस फॉर्म में यूज़ किया जाता है उसका, उस इंस्ट्रूमेंट का नाम क्या है? वो है रबाब, ठीक है। रबाब का इस्तेमाल किया जाता है इस करक डांस फॉर्म में, जो कौन सी ट्राइबल कम्युनिटी परफॉर्म करती है? जोगीज, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। और एक टाइप ऑफ फोक डांस है वो है Benthi. A chorus singing tradition performed by the Gujars and Bakarwals. एक ट्राइबल कम्युनिटी है, ठीक है, जो ट्राइबल कम्युनिटी है गुजर्स एंड बकवाल्स, वो Benthi type of folk dance perform करते हैं, ठीक है। एक कोरस सिंगिंग मतलब क्या होता है? एक जो सॉन्ग का एक पार्ट होता है, वर्सेस कंप्लीट होने के बाद वो पार्ट दोहराना, कंटिन्यूसली वो पार्ट दोहराना आफ्टर कंप्लीटिंग ईच वर्स, उसको बोलते हैं कोरस। तो कोरस सिंगिंग ट्रेडिशन होता है जो परफॉर्म करते हैं गुजर्स एंड बकवाल्स, ठीक है। इसमें पाँच से सात मेंबर्स होते हैं, बेंथी में पाँच से सात मेंबर्स होते हैं, ठीक है। तो ये थे folk dances of the Jammu region. I hope आपको ये पूरा समझ आया होगा। तो यहाँ पर हमारा जो फोक डांसेस है वो कंप्लीट होते हैं कश्मीर रीजन के लिए भी और जम्मू रीजन के लिए भी। तो आगे जो है, आगे हम कौन सा जो इसका पार्ट पढ़ने जा रहे हैं वो है आर्ट एंड क्राफ्ट। ठीक है, आर्ट एंड क्राफ्ट जो जम्मू एंड कश्मीर में है, आर्ट एंड क्राफ्ट वो यहाँ पे देखेंगे। पहले जो आता है वो है शॉल्स, कश्मीरी शॉल्स। जो शॉल इंडस्ट्री थी वो रिऑर्गेनाइज हुई थी कश्मीर में। किसने की थी? वो की थी अकबर ने। अकबर ने रिऑर्गेनाइज की थी shawl industries in Kashmir valley. ठीक है, और यहाँ पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फेमस शाल माना जाता है वो है पश्मीना शाल, जो लिया जाता है wool of the kel goats. तो केल गोट से, उनके वूल से लिया जाता है पश्मीना शाल, और ये फेमस है all over the world, famous है ऑल ओवर द वर्ल्ड. और इसको किसने इंट्रोड्यूस किया था? इसको किया था ज़ैनुल आबिदीन ने इंट्रोड्यूस। कहाँ से लाया था? पर्शिया एंड सेंट्रल एशिया से इंट्रोड्यूस किया था, ज़ैनुल आबिदीन ने इंट्रोड्यूस किया था कश्मीर वैली में। और दूसरा टाइप है रिंग शाल। रिंग शाल, और ये एक रिंग होती है, उसमें से शाल ये आ, एक साइड से दूसरे साइड निकल आता है, उसको बोलते हैं रिंग शाल। और ये इसको शाहतूत शाल भी बोला जाता है, शाहतूत, शाहतूत, ठीक है, को किंग ऑफ वूल भी बोला जाता है। शाहतूत से लिया जाता है ये शाल, उसके वूल से, ठीक है। और किंग ऑफ वूल जो ये क्या होता है शाहतूत, ये होता है तिब्बतियन एंटीलोप। क्या होता है? Tibetan antelope. क्या किया जाता था, इन तिब्बतियन एंटीलोप को आ, मारा जाता था और इनके वूल से जो ये रिंग शाल बनाया जाता था, तो इसको फिर बैन किया गया, क्योंकि जो तिब्बतियन एंटीलोप है उसकी जो पॉपुलेशन हुई थी कम हुई थी, ठीक है, वो एक्सटिंक्ट पे होने हो रहे थे। तो फिर क्या किया गया, ये डिसीजन लिया गया था कि इस शाहतूत जो है एंटीलोप इनको मारा नहीं जाएगा और जो ये रिंग शाल्स है इनको बैन किया जाए। उसके बाद है जमावर शाल्स। जमावर शाल में क्या होते हैं, जो भी थ्रेड्स होते हैं वो डिफरेंट कलर्स के होते हैं, क्योंकि वो डाई किए जाते हैं डिफरेंट कलर्स के, ठीक है। ये होते हैं डिफरेंट इंपॉर्टेंट शाल्स जो बनाए जाते हैं कश्मीर वैली में, और ये वर्ल्ड फेमस शाल्स है, बहुत ही एक्सपेंसिव शाल्स होते हैं। उसके बाद है क्राफ्ट्स, कारपेट्स, ठीक है, सॉरी कारपेट्स। जो कारपेट की इंडस्ट्री थी वो इंट्रोड्यूस की गई ज़ैनुल आबिदीन की तरफ से। तो ज़ैनुल आबिदीन ने इंट्रोड्यूस की carpet industry in Jammu and Kashmir, और ज़ैनुल आबिदीन को ही बोला जाता है Akbar of Kashmir. Akbar of Kashmir Zainul Abidin को बोला जाता है। कारपेट इंडस्ट्री इसी ने इंट्रोड्यूस की थी कश्मीर वैली में, और जो यहाँ पे वुड आर्किटेक्चर इसी ने इसके टाइम पे बहुत हुआ था। और जो ये कश्मीरी शॉल्स, पश्मीना शॉल्स जो है एक्सपोर्ट हुआ था इसके टाइम पे मैक्सिमम एक्सपोर्ट हुआ था। कारपेट्स जो है दो टाइप के होते हैं, स्मूथ फेस्ड कारपेट्स और पाइल कारपेट्स। पाइल कारपेट्स को कालीन्स भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट करना। कालीन्स को, पाइल कारपेट को कालीन्स भी बोला जाता है। आगे चलते हैं। ओल्डेस्ट फॉर्म ऑफ एम्ब्रॉयडरी जो है कश्मीर वैली में और मोस्ट फेमस जो है ऑल ओवर द वर्ल्ड, उसको बोला जाता है कसीदा embroidery. Important, most most important point जो है यहाँ पे, oldest form of embroidery in Kashmir valley और famous all over the world is known as kasida embroidery. Kasida embroidery क्या इंक्लूड करता है? नमदा। और नमदा बनाते हैं हम वूल से, जिस वूल को बीट किया जाता है, ठीक है, बीटन वूल से ये नमदा बनाया जाता है, ठीक है, और इनको इस्तेमाल किया जाता है मैट्रेसेस, ठीक है। तो इस पर बहुत सारे डिफरेंट टाइप ऑफ डिज़ाइंस बनाए जाते हैं नमदा में, ठीक है। और फेमस जो है कारपेट वीविंग के लिए वो कौन सी जगह है? वो है बारामूला, जहाँ पे गब्बा जो एक फॉर्म ऑफ एम्ब्रॉयडरी है, कसीदा एम्ब्रॉयडरी की एक फॉर्म है जहाँ पे गब्बा बनाए जाते हैं, वो फेमस जो जगह है वो है बारामूला इन कश्मीर वैली, ठीक है। आई होप आप यहाँ तक समझ आया होगा। चलो आगे चलते हैं। आगे जो है वो है वुड कार्विंग। वुड कार्विंग में जो वॉलनट और चिनार के जो वुड है वो मोस्टली यूज़ किए जाते हैं कॉटेज इंडस्ट्रीज़ में, ठीक है। Best known for cottage industries in Kashmir wood carving. और जो walnut and chinar wood mostly use किए जाते हैं, जो आप देखोगे यहाँ पे जो भी क्या बोलते जिसको पैनल्स दिए जाते हैं या हाउस बोट्स में जो भी डिज़ाइंस दिए जाते हैं वो इन्हीं वॉलनट और चिनार वुड्स के बनाया हुआ होता है। और जो वॉलनट ट्रीज़ का यहाँ पे हम पॉपुलर ट्रीज़ के बैट्स भी बनाते हैं, वॉलनट ट्रीज़ के डिफरेंट टाइप ऑफ डिज़ाइंस देते हैं वुड्स को, ठीक है। आइस जो ये हॉकीज़ भी बनाई जाती है वॉलनट वुड से ही। तो आगे चलते, आगे देखेंगे हम ख़त्म बंद। ये वुड वर्क ही होता है। वुड कार्विंग का टाइप जो है ख़त्म बंद एक वुड वर्क ही होता है, जिसमें जो रूम्स के सीलिंग्स को उनमें डिफरेंट डिज़ाइन दिए जाते हैं। Thin panels of pine wood के होते हैं। Thin panels of pine wood के जो होते हैं वो जो सीलिंग्स रूम के होते हैं उन पर डिफरेंट टाइप ऑफ डिज़ाइन दिए जाते हैं वुड के, ठीक है। हाउस बोट्स में आप देखोगे कितना अच्छा लगता है वो पैनल्स जो वुड कार्विंग्स या वुड डिज़ाइन दिए जाते हैं उसमें, ठीक है, उसको बोलते हैं ख़त्म बंद।
और इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल जो है इस ख़त्म बंद का, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ पे नोट करना। इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल जो है shrine of Khwaja Naqshband near the Jama Masjid of Srinagar presents the best example for this craft. ख़त्म बंद की जो बेस्ट एग्जाम्पल आप देखोगे वो है ख्वाजा नक्शबंद का श्राइन जामा मस्जिद श्रीनगर के नज़दीक, वो है एग्जाम्पल इस ख़त्म बंद क्राफ्ट का। और कांगरी जो देखेगी कश्मीरी शेफिंग वेसल एक है, अर्दन बाउल जो विकर वर्क में एनकेस्ड है, ठीक है, एक अर्दन बाउल है कांगरी, विंटर के टाइम पे इसका इस्तेमाल किया जाता है, आपने देखा होगा। और विल्लू रीड्स का बना हुआ था, जो विल्लू के रीड्स लिए जाते हैं उसका बना हुआ होता है, ठीक है। तो आल्सो पॉपुलर इन, ये जो है पॉपुलर है ईरान, मोरक्को में भी ये पॉपुलर है ख़त्म बंद, ठीक है। ख़त्म बंद जो है ये डिज़ाइन जो वुड कार्विंग्स जो है वो ईरान, मोरक्को इन कंट्रीज़ में भी फेमस है। चलो आगे चलते हैं। आगे जो है वो है silver and copper ware. Silver और कॉपर वेयर, इनके बहुत सारे बर्तन बनाए जाते हैं, कुकिंग ये कुकिंग सॉरी कुकिंग पॉट्स बनाए जाते हैं, समावार्स बनाए जाते हैं। जो समावर वो इम्पॉर्टेंट टी कैटल होती है रशियन ऑरिजिन की, जो रशिया से लिया गया था, रशिया में बनाए जाते हैं, वो फेमस समावार्स कश्मीर में भी फिर ले गए, ये कॉपर वेयर के बने हुए होते हैं, ठीक है। तो आगे चलते हैं। आगे जो है पेपर माशी, पेपर माशी जो है सुल्तान ज़ैनुल आबिदीन ने इंट्रोड्यूस किया था कश्मीर वैली में, और इसको सुल्तान ज़ैनुल आबिदीन को बोला जाता है अकबर ऑफ कश्मीर भी, ठीक है। पेपर माशी के जो प्रोसेस है उसमें पहला जो है वो है सख्त साजी। जो फर्स्ट जो इसमें स्टेप होता है वो होता है सख्त साजी, जिसमें क्या किया जाता है, पेपर माशी की फाउंडेशन बनाई जाती है पेपर पल्प से, पेपर पल्प से। फाइनल स्टेप क्या होता है इसमें, नक्काशी होती है, जिसमें पेंटिंग और डेकोरेशन किया जाता है इस पेपर माशी पे, ठीक है। और यहाँ पे एक राइस किलो भी यूज़ किया जाता है जिसको बोला जाता है आतिजी। क्या बोला जाता है? आतिजी, आतिजी। तो इसको पेपर माशी को इंट्रोड्यूस किया था कश्मीर में सुल्तान ज़ैनुल आबिदीन ने, जिसको अकबर ऑफ कश्मीर भी बोला जाता है। और इसमें डिफरेंट प्रोसेसेस होते हैं। जो इनिशियल प्रोसेस जो होती है, फर्स्ट प्रोसेस, एक फाउंडेशन बनाई जाती है पेपर माशी की पेपर पल्प से, ठीक है। नक्काशी जो है फाइनल स्टेप है, जिसमें इसमें डिफरेंट पेंटिंग्स और डेकोरेशन की जाती है। और इससे फिर डिफरेंट प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं, डिज़ाइन, डिफरेंट डिज़ाइंस के, वो देखने को बहुत ही अच्छे लगते हैं, ठीक है। और जो इसमें एक राइस ग्लू इस्तेमाल किया जाता है उसको बोला जाता है आतिजी। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये नोट करना। आतिजी जो राइस ग्लू है इसमें पेपर माशी के प्रोसेस में इस्तेमाल किया जाता है, उसको बोला जाता है आतिजी। I hope यहाँ तक आपको समझ आया होगा। ये इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट्स थे आर्ट एंड कल्चर से।
ART AND CRAFTS से। I hope आपको यहाँ तक पूरा समझ आया होगा जो भी मैंने यहाँ पे डिस्कस किया। कल मिलते हैं दूसरे लेक्चर के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।